Good morning students, आचन 3rd class का new chapter स्टार्ट कर रहे हैं Lesson 5 Eating Habits of Animals जानवरों में खाने की आदत ठीक है? You already know that living things need food to survive आप सभी को पहले से ही पता है कि एक जीवित जो वस्तु है उसको survive जीवित रहने के लिए food की, खाने की जरूरत होती है Food provides energy to carry out various activities of life जो खाना है हमें उचा देता है अलग-अलग तरह के काम करने में हमारी life में You also know that plants can make their own food but animals cannot आप सभी को ये भी पता है कि जो पौदे हैं वो अपना भोजन खुद बनाते हैं पर जो पशू हैं, जानवर हैं वो अपना भोजन खुद नहीं बना सकते They depend on plants directly or indirectly for food वो जो है निर्भर करते हैं किस पे, plants पे प्रत्यक्ष मतलब की directly और अब प्रत्यक्ष मतलब की indirectly भोजन के लिए Animals show a variety in their food and feeding habits जो animals हैं वो अपने जो है खाने में और खाने की आदतों में उनकी बहुती जादा variety है मतलब की वो कैसा भोजन खाएंगे और क्या भोजन खाएंगे वो उसमें बहुती जादा विवित्ता है Based on the food they eat, animals are divided into इस basis पे जो वो खाना खाते हैं उसके आधार पर जो है उनको वर्गों में भाटा गया है किस–किस में हार्विवोर्स मतलब की शाकाहारी, केर्णिवोर्स मतलब की मांसाहारी फ्री कैटिग्रीस हैं शाकाहारी, मांसाहारी और सरवाहारी Animals like cow, gots, sheep and giraffes eat grass और green plants जानवर जैसे की गाएं, बक्री, भेड और जिराफ जो हैं वो क्या खाते हैं गांस खाते हैं और हरे पौधों को खाते हैं Such animals are called plant eating animals or herbivores और इन जानवरों को क्या कहते हैं Plant eating मतलब की पौधे खाने वले जानवर या फिर शाकाहारी जानवर Animal like tiger, foxes and leopard eat flesh of other animals जो जानवर हैं जैसे की चीता, लोमडी, leopard ये क्या खाते हैं मांस खाते हैं दूसरे जानवरों का They are called flesh eating animals इनको क्या कहते हैं मांस खाने वले जानवर या कार्निवरों मांसाहारी जानवर Some carnivores eat only dead animals कुछ जो है मांसाहारी जानवर जो हैं वो सिरफ मरे हुए मृत जानवर को खाते हैं उनका शिकार नहीं करते हैं जो जानवर मर जाते हैं उनको खाते हैं and are known as carvenger और उनको क्या कहते हैं For example, hyena, jackal, vulture, etc यह इनके example है ऐनिमल लाइक रैट, mice, squirrel, beer, and crow eat both plants and animals जानवर जैसे की रैट चूहे, गलहरिया, बीर, भालू और कौवे यह जो हैं प्लांट्स भी खाते हैं और जानवरों को खाते हैं और इनको इसी लिए क्या कहते हैं सरवाहारी जो कि दोनों तरह के भोजन को खाते हैं ठीक है next feeding habits of animal खाना खिलाने की आदते हैं वो किस तरह से खाना खाते हैं the feeding habits of animal depends upon their food जो उनकी feeding habits खाना खाने की आदत है वो उनके खाने पर निर्वर करती है an animal mouth an animal's mouth teeth and even body structure help it to eat a certain type of food जो एक जानवर है उसका मुँ उसके दांत और उसका जो पूरा body का structure है शरीर का जो संरचना है शरीर की जो संरचना है वो उनके खाना खाने के टाइप जो वो खाना खा रहे हैं उस पर निर्वर करती है let's treat on to know how आईए हम उसके बारे में पढ़ते हैं आज हम इतना ही करेंगे next class में हम harby words start कर देंगे तो इसके जो मैंने difficult words आपको बता हैं उनको underline करके आप note down करेंगे जिससे कि आपको वो याद रहें जब भी आप ये chapter पढ़ो आपको ये पता हो कि हमने कौन सा जो word है ओमनी वरस है उसको क्या कहते हैं हरवी वरस को क्या कहते हैं कार्णी वरस को क्या कहते हैं ठीक है आज के लिए बस इतना ही thank you के अब की वरस की वरस की बादी औरो येखिंच। झामा मलत हो झाल